नमस्कार दोस्तों, Technical classes में आपका स्वागत है। आज के इस सेशन में आधुनिक भारत से TCS के द्वारा जो EXAM जो कंडक्ट करती है TCS, उसके द्वारा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं या क्वेश्चन पूछने की जो संभावना है उस पर यह वीडियो लाया हूँ। ये खास करके हिस्ट्री का ये स्टैटिक पोर्शन है। इसमें जो क्वेश्चन जो आज का जो वीडियो में डिस्कस करूँगा वो खास करके जो क्वेश्चन है वो आपको ब्रिटिश भारत से है। जब इंडिया ईस्ट इंडिया कंपनी आई, वास्को डी गामा जब पुर्तगाली कंपनी आई तो किस टाइप से अधिकार किया, और जो इससे important question है वो सिर्फ इसमें बात किया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि Vasco da Gama, Vasco da Gama Bharat किस वर्ष आया था। देखिए ये सब फैक्चुअल क्वेश्चन है। वास्को डी गामा जो भारत आया था आपको पता है कि चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया था। इसके बारे में कुछ फैक्ट आप हम लोग जान लेते हैं। देखिए चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में ये जो आया था कालीकट बंदरगाह पे आया था, जो केरला में है। वहां पे आने के बाद ये जो था वास्को डी गामा जमोरिन नाम का व्यक्ति था जिसके पास ठहरा था। ये सब पूछेंगे नहीं, आपको यही पूछ देंगे वास्को डी गामा भारत किस वर्ष आया, तो ये आपको याद रखना है। इसमें कुछ चीजें बता इसलिए दे रहा हूँ कि ताकि जब क्वेश्चन आए तो आपको दिमाग में कुछ बना रहे। जब यहाँ पे आया तो यहाँ से आने, यहाँ पे आने के बाद इन्होंने यहाँ से मसाला ले गया था। जब पुर्तगाली कंपनी, जब वास्को डी गामा आया था, वास्को डी गामा आया था तो पहला बार ये मसाला ले गया। मसाला लेने के बाद जब यूरोपीय बाजार में बेचा था तो इसको साठ गुना मिला था, सिक्सटी टाइम्स प्रॉफिट में बेचा था। जब सिक्सटी टाइम्स प्रॉफिट में ये बेचा तो वहां इनको लगा कि ऐसा किया जाए कि यहाँ मसाला का व्यापार किया जाए, मतलब यहाँ से हम लोग मसाला ले जाएंगे, हम यूरोपीय बाजार में जाकर बेचेंगे। तो इसी के चलते ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आती है। ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आती है तो इन्होंने पूछा जाता है, इससे एक, एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी आई तो उन्होंने प्रथम बार दुर्ग कहाँ बनाई। देखिए जब कोई भी कंपनी बनाता है, आता कंपनी जब बनती है तो अपने चारों ओर एक बाउंड्री बनाती है। क्यों? क्योंकि सुरक्षा के लिए। तो इनको बोला जाता है कि प्रथम दुर्ग की स्थापना, प्रथम दुर्ग की स्थापना इंडिया में कहाँ किया था। तो जो प्रथम दुर्ग का स्थापना जो किया था इंडिया में, ये आपको पंद्रह सौ तीन ईस्वी में, देखिए ये आया था केरला में, तो केरला में ही किया था। तो केरला में एक कोचिन जगह है, कोचिन जगह है, कोचिन आपको पता ही होगा, एर्नाकुलम कोचिन, जहां पे इन्होंने पहली बार एक दुर्ग की स्थापना की थी। इससे क्वेश्चन और भी पूछे जाते हैं। Blue water policy, blue water policy, blue, blue water policy इन्होंने लाया था। देखिए ब्लू वाटर पॉलिसी क्या था कि अब जैसे ही ये आए, अभी जैसे मान लिया जाए कि अरेबियन सी है, ठीक है, या हिंद महासागर है, तो हिंद महासागर में मेरा किसका कंट्रोल है, भारत का कंट्रोल है कि अगर उससे कोई शिप वगैरह जाता है तो उसमें टैक्स वसूल सके। जब ये जो आया था वास्को डिगामा जाया था, इसका नौसेना की शक्ति बहुत ज़्यादा थी, तो बहुत ज़्यादा मतलब जब जो होता ना कि जल में बहुत ज़्यादा शक्तिशाली था उस टाइम। जब आने के बाद तो ब्लू ब्लू वाटर पॉलिसी लाया। ब्लू वाटर पॉलिसी का मतलब ये हो गया कि अगर हिंद महासागर, अरबियन सागर से अगर कोई भी शिप गुजरती है किसी और का, तो उस पर ये टैक्स वसूलेगा, उसको पैसा देना होगा, जिससे ये जो चोर जो होते डकैत होते थे उसे बचाते थे। इसी को ब्लू वाटर पॉलिसी के नाम से जाना जाता है। ब्लू वाटर पॉलिसी लाया कौन था? तो इसका जो प्रथम जो प्रथम जो वाइसराय जिसको बोल सकते हैं वो था Francisco da Almeida, Francisco Francisco da Almeida, Francisco da Almeida. इतना ही जानिए, इससे ज्यादा नहीं पूछा जाएंगे। यही कांटे व्यवस्था लाया था। चलिए अगला कह रहा है कि कलकत्ता को किसने बसाया था? मतलब कलकत्ता जो आज आप दिख, दिख रहा है तो उसको किस टाइप से किसने बनाया, मतलब जो बसाया वहां पे लोगों को लाकर बसाया। पहले कलकत्ता जो इतना भीड़ भाड़ था उतना नहीं था, एक छोटा सा गांव के जैसा था, तो उसमें लोग आ करके बसाए गए, जिसको बनाया तो जॉब चार्नॉक। इसका सही आंसर हो जाएगा जॉब चार्नॉक। ठीक है, अगला क्वेश्चन कर रहा है कि अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की? जैसा कि आपको पता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में 1600 ईस्वी में 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में ये आया था, ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में बन के आया। ठीक है, जब ये आया था तो इसका मूल रूप से इसका जो मकसद था वो था व्यापार करना। ठीक है, जब ये आया तो पहली बार फैक्ट्री स्थापित किया था सूरत में। 1608 ईस्वी में पहली बार जहांगीर के दरबार में गया था, लेकिन वहां पे इनको सफलता नहीं मिली। 1613 ईस्वी में उनको सफलता मिली और सूरत में पहली बार इन्होंने अस्थायी रूप से फैक्ट्री का स्थापना किया। सही रूप से सूरत में फैक्ट्री की स्थापना किया था। इसका आंसर हो जाएगा सूरत हो जाएगा। इसका आंसर हो जाएगा सूरत। सही आंसर हो जाएगा सूरत। चलिए अगला कह रहा है प्लासी का युद्ध कब हुआ? देखिए ये बहुत फेमस, ये चलते हो जाता है, ये चलते हो जाता है क्योंकि ये इस युद्ध के बाद ही धीरे धीरे करके जो एक कंपनी जो थी वो भारत में एक शासन के रूप में स्थापित करना स्थापित कर दिया था, वो शासन करना स्थापित कर दिया था, लोगों से टैक्स लेना स्थापित कर दिया था। अगर आप सोचिए कि अगर आज अडानी अंबानी कंपनी है, वो टैक्स तो नहीं लेती है, वो तो सरकार टैक्स लेते हैं, भू राजस्व जितने भी होते हैं। अगर ये कहे कंपनी, अडानी कंपनी कि नहीं हम टैक्स लेंगे, तो ये अब डायरेक्टली रूप से सरकार कौन चलाने लगा, कंपनी लोग चलाने लगे। तो सेम वहां पे है, कंपनी आई थी व्यापार करने, लेकिन उसे ऐसा लगा कि नहीं, ऑब्वियस है कि जब चीज कोई चीज पर अधिकार कर लेंगे, तो अधिकार करने के बाद बोलोगे कि इससे भी हम इससे खर्चा निकालेंगे, मतलब कि अपना जो खर्चा होगा बाहर से जाकर के, जैसे मान लीजिए कि कंपनी चला रहे हैं तो उसको चलाने के लिए खर्चा चाहिए, तो पहले वो ब्रिटेन से लाता था, लंदन से लाता था, अब उसको लंदन की जरूरत नहीं, बोला कि हम यहीं से, यहीं से ऊपर यहीं का पैसा लेंगे और यहीं से अपना कंपनी को बढ़ाएंगे। ये प्लासी का युद्ध जो हुआ था तेईस जून सत्रह सौ संतावन ईस्वी को हुआ था, ट्वेंटी थ्री।
जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को हुआ था। ये इतिहास में फेमस इसलिए है क्योंकि इसके बाद ही अंग्रेज ने धीरे धीरे कर करके भारत पे हड़पना स्टार्ट किया था। अब किसके किसके बीच में हुआ था, तो ये जो हुआ था बंगाल का नवाब उस टाइम थे, बंगाल का नवाब, बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला और अंग्रेज के गवर्नर जो था रॉबर्ट क्लाइव के बीच में हुआ था, रॉबर्ट क्लाइव के बीच में हुआ था, रॉबर्ट क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव के बीच में हुआ था, जिसमें अंग्रेज को जीत हुई थी, अंग्रेज को जीत हुई थी सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध। प्लासी आखिर है कहाँ पे? प्लासी बंगाल में है, जो आपको अभी हुगली नदी जिसको बोलते हैं उसके किनारे पे ये प्लासी एक जगह था जहाँ पे पलाश के फूल होते थे, इसलिए उसको प्लासी के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच में हुआ था, जिसमें रॉबर्ट क्लाइव की जीत हुई थी। देखिए तेईस जून सत्रह सौ, उससे पहले सिराजुद्दौला जो था ना, वो एक साल दो साल ही रहे, लेकिन वो एक अच्छा नवाब था, वो किसी का अधीनता स्वीकार, स्वाधीनता स्वीकार करने वाला नहीं था। लेकिन कहा गया है कि आपका घर का, घर का ही लोग आपको अंगेस्ट हो जाए ना, तो बाहर का कितनों कमजोर लोग भी होगा आपको हरा देगा, युद्ध में हरा देगा। सिराजुद्दौला के साथ यही हुआ। सिराजुद्दौला के जो इसके अपने लोग तो थे वो रॉबर्ट क्लाइव के साथ मिल गए लोभ के चक्कर में। इसने लोभ दिया कि अगर हम सिराजुद्दौला को हरा देंगे तो उसके बाद तुमको मीर कासिम जो था उस समय उसको नवाब बना देंगे। इसके और भी लोग थे जिसके चलते बेचारा का ये हार गए थे, उतना डिटेल में नहीं बताऊंगा, नहीं तो वीडियो लंबे भी हो जाएंगे। और जो फैक्ट पूछे जाते हैं वही सिर्फ आपको याद रखना है इस एग्जाम के लिए। आगे जब और चीज की बात करेंगे तब आगे हम बताएंगे। चलिए अगला जो है बक्सर का युद्ध। ये दो गो युद्ध जो है बहुत इंपॉर्टेंट इतिहास में है। बक्सर का युद्ध ये चलते हो जाता है कि इसके बाद जो है ना डायरेक्टली रूप से के डायरेक्टली रूप से तीन जगह बिहार, उड़ीसा और बंगाल पे दीवानी, दीवानी जो थी वो स्थापित कर लिया था। दीवानी मतलब होता है कि लैंड रेवेन्यू, रेवेन्यू कलेक्ट करने का अधिकार जो था वो अंग्रेजों के हाथ में चला गया था। तो बक्सर का युद्ध कब हुआ था? बक्सर का युद्ध जो हुआ था सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में हुआ था। बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौसठ ईस्वी को, बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौसठ ईस्वी को बक्सर का युद्ध हुआ था। ये युद्ध जो लड़ा गया था यह युद्ध अंग्रेज के साथ हुआ था। और इस युद्ध में सत्रह सौ चौसठ के ईस्वी के ही युद्ध में, सत्रह सौ चौसठ ईस्वी के युद्ध में तीन वो मतलब होता है ना कि आपको पहले एक आदमी बंगाल को हरा दिए, अब आपको क्या हुआ कि सब मिल करके आपको हरा दे रहा है। मतलब कि अब यहाँ पे क्या हुआ कि अवध का नवाब जो हराया था, अवध के नवाब शुजाउद्दौला।
अवध के नवाब उस समय कौन था? शुजाउद्दौला था। और मुगल नवाब जो था शाह आलम द्वितीय, मुगल नवाब शाह आलम द्वितीय, शाह आलम द्वितीय। आपको जानना चाहिए कि जैसे ही औरंगजेब की मृत्यु 1707 ईस्वी में होती है तो उसके बाद इसका मुगल का जो भी राजा जो आएंगे वो सब नालायक हैं, उनके पास उतना क्षमता नहीं है, लोगों को हैंडल करने की कैपेसिटी नहीं है। तो यही चलते अवध के नाम नवाब कौन थे? शुजाउद्दौला उस टाइम थे, और उसी समय मुगल के नवाब जो थे शाह आलम द्वितीय थे। ये क्या हुआ कि पहले क्या किया कि मीर कासिम को बैठा दिया। मीर कासिम जब बना तो मीर कासिम जो था वो जब देखा कि अरे भाई ये हमको बैठाया कठपुतली के रूप में यूज कर रहा है, तो इन्होंने धीरे धीरे कर करके सोचा कि नहीं हम अंग्रेज के सब बात क्यों मानेंगे। तो इन्होंने जब बात नहीं मानने स्टार्ट किया तो इनको भी अंग्रेज वाले जो थे इसको हटाने की कोशिश किया कि भाग करके आए बिहार में, फिर गए शुजाउद्दौला के पास, शाह आलम द्वितीय के पास गए और मीर कासिम मिल करके ये तीनों मिल करके ये बक्सर का युद्ध लड़ा था। बक्सर में जो बिहार के पास में जो बक्सर डिस्ट्रिक्ट है, बक्सर जिला है, जहां पे ये लड़ा था तीनों मिल करके। अब अगर तीनों को ये हरा दिया तब तो आप समझ ही रहे हैं कि तीनों को हरा दिया था, ये तीनों को हरा दिया सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में बक्सर के युद्ध में। अभी तीनों जब हार गए तो सोचो कि पूरा बिहार, बंगाल, उड़ीसा, उसमें सब साथ थे, बिहार, बंगाल और उड़ीसा का नवाब जो थे हारने के बाद पूरा का पूरा जो कंट्रोल चला गया अंग्रेज के हाथ में। यही पे इलाहाबाद की संधि होती है 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। दो संधि अंग्रेजों ने किया 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। देखिए इलाहाबाद की संधि पूछी जाएगी, हम आपको डिटेल में ये नहीं पूछा जाएगा किसके किसके बीच में, लेकिन ये पूछा जाएगा कि बक्सर का युद्ध कब हुआ था, तो 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौसठ ईस्वी, ये याद रखना है, ठीक है। ये हम ही चलते बता दे रहे हैं कि थोड़ा मोड़ा आपको दिमाग में रहे, कहानी के जैसा आप पढ़ेंगे थोड़ा ज्यादा याद रहता है। तो इलाहाबाद की जो संधि हुई थी 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी, और दूसरा जो एक और संधि करवाई थी दो हुआ था 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। तो इसमें देखिए दो वो लोग, तो दो लोग किसके किसके साथ, इसको तो वैल्यू नहीं दिया मीर कासिम को, ये तो पहले इसको कठपुतली बनैले था, अब तो था शुजाउद्दौला के साथ एक इन्होंने इलाहाबाद की संधि की सोलह अगस्त को किया और शाह आलम द्वितीय के साथ किया वो बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को एक किया। अब इसमें क्या किया कि इलाहाबाद की संधि के तहत जो बंगाल, बिहार और उड़ीसा तीनों का जो दीवानी जो थी वो अंग्रेज के हाथ में चले गई। मतलब अब जो कंपनी, कंपनी व्यापारिक कंपनी ना होकर के शासन वाले कंपनी, सरकार वाली कंपनी होने लगी, जो बिहार, बंगाल, उड़ीसा से अपना दीवानी लैंड रेवेन्यू कलेक्ट करना स्टार्ट कर देती है। ये आपको स्टार्ट हो जाएगा 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी से। इसीलिए बोला जाता है कि बक्सर के युद्ध को एक निर्णायक युद्ध माना जाता है, क्योंकि इस युद्ध के बाद अंग्रेज जो है धीरे धीरे करके, इससे पहले प्लासी के युद्ध को भी माना जाता है क्योंकि उस वहां पे स्टार्ट किया था, कुछ गांव को फ्री में दे दिया कि आपको इस गांव में आपको फ्री में व्यापार कर सकते हैं, आप यहाँ से लैंड कलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही बक्सर का युद्ध हुआ तो पूरा का पूरा ले लिया। ऐसे धीरे धीरे करके ये अलग अलग नीति लाई।
अलग अलग नीति आई। आपको एक सोचने वाली बात है कि ये जो आया था सोलह सौ ईस्वी में आया था, पुर्तगाली जो आया था पंद्रह सौ ईस्वी में आ गया था। सौ बरस वो यहाँ पे व्यापार व्यापार कर रहा था, फिर भी पुर्तगाल को इसने भगा दिया। इसके बाद जो भी और जो आए इंडिया में, जैसे फ्रांसीसी लोग आए थे, डच लोग आए थे, सबको अंग्रेज क्यों इतना ज्यादा शक्तिशाली बन गया, ये धीरे धीरे करके ये सब रीजन आपको हम बताएं। तो इसका आंसर हो जाएगा बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को इलाहाबाद की संधि हुई थी। अब आती है वांडीवाश का युद्ध। देखिए ये युद्ध इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इस युद्ध में इन्होंने खास करके वांडीवाश के युद्ध में फ्रांस को हराया था। किसको हराया था? फ्रांस को। अंग्रेजों ने फ्रांस को हरा दिया। जो अब इसको, अब जैसे देखिए ये क्या करते थे अंग्रेज, क्या करते थे आपको डोमेस्टिक तो लड़ाई करवाए करते थे, बाहर से जो कंपनी जो है उस पर भी लड़ता था, उससे भी लड़ाई करके उसको भी शक्ति को कम करके उसको बताता था भाई यहाँ पे हम सर्वे सर्वा हैं। तो वांडीवाश का युद्ध जो हुआ था पूछा जाता है क्योंकि फ्रांस से हुआ था ये, ये फ्रांस से हुआ था जनवरी सत्रह सौ साठ ईस्वी में हुआ था। सत्रह सौ साठ ईस्वी याद रखना है। वांडीवाश का युद्ध पूछा जाता है। वांडीवाश के युद्ध में अंग्रेजों ने फ्रांस को हराया था। किसको हराया था? फ्रांस को हराया था। अंग्रेज के उस समय जो थे सेनापति थे आयर कुट नाम के व्यक्ति थे। आयर कुट ने उस समय फ्रांस का जो गवर्नर था उसका नाम था count de Lally. Count de Lally ये फ्रांस का गवर्नर था, फ्रांस का था, ठीक है। फ्रांस का गवर्नर काउंट डी लाली था। आयर कुट जो था वो आपको अंग्रेज के था। आयर कुट ने, आयर कुट ने काउंट डी लाली को सत्रह सौ साठ ईस्वी में वांडीवाश के युद्ध में हरा दिया। तो वांडीवाश का युद्ध कब हुआ था? जनवरी सत्रह सौ साठ ईस्वी को। चलिए इतना अगर आपको समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो बच्चे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप लोग के लिए वीडियो ला रहा हूँ, आपको भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मेरे चैनल ग्रो करे और मेरे को आप लाइक करते रहेंगे तो मुझे भी एक मोटिवेशन मिलता है कि अब कितनों भी ड्यूटी करके आए, अगर एक भी लोग लाइक करते हैं तो लगता है कोई एक भी बच्चा कमेंट करता है कि नहीं सर आप इस टाइप से और वीडियो लाते जाइए लाते जाइए, हमको खुद में मोटिवेशन मिलता है कि नहीं इन लोग के लिए कुछ करना है। तो आप लोग ऐसे ही कृपया बनाए रखें, क्योंकि अगर आपकी कृपा नहीं बनी रहेगी तो मुझे भी कभी-कभी लगता है कि चलो छोड़ दो, कर तो लेगा ही बच्चा, पढ़ने वाले सब तो हैं ही। लेकिन मेरा मानना है कि कुछ कुछ चीज़ें जो होती है आपको मेरे एक्सपीरियंस से आपको सीखने को मिलेगा। अगर कुछ बच्चे अपने से कर रहे हैं करें, उसमें हमको ये नहीं कहना है, आपको जिसको वीडियो देखना है देखें, लेकिन अगर मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप एक लाइक तो जरूर कर सकते हैं, इतना तो आपसे हम रिक्वेस्ट कर ही सकते हैं। अगर इतना आपके लिए कर रहे हैं तो इतना जरूर करें। चलिए आगे का क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो बोला जाता है बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था। देखिए पहले जब आया, पहले इन्होंने बंगाल का गवर्नर बनाया, बंगाल का गवर्नर, देखिए याद रखिएगा, जब कोई भी जब आया था, अंग्रेज आए चाहे फ्रा-, फ्रांसीसी या पुर्तगाली या, तीन जगह, कौन कौन उस समय जो थे महानगर में आते थे, बंगाल, मद्रास और बॉम्बे, मुंबई, मुंबई, ये तीन जगह जो थे मेन थे बंगाल का। क्यों? बंगाल जो है आपको गंगा नदी के किनारे ही बसा हुआ है, यहाँ का जो जमीन जो है उपजाऊ है, यहाँ का जमीन उपजाऊ है। मद्रास में आपको यहाँ पर देखिए सी एरिया है, मुंबई में आपको भी देखिए पोर्ट एरिया है। तो ये जो तीन जो जगह है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। बाद में चल के मछलीपट्टनम आंध्र प्रदेश साइड में भी गया था, लेकिन ये जो मेन जो है आपको स्थापित जो किया, चाहे पुर्तगाल हो चाहे अंग्रेज हो, ये तीन जगह पे कब्जा करने की कोशिश किया, क्योंकि यहीं से इसका व्यापार होता था। तो आपको जब शुरू में आया था तो अब बंगाल को चलाने के लिए अलग से गवर्नर रखा था, मद्रास को चलाने के लिए अलग से गवर्नर था और मुंबई को चलाने के लिए अलग से गवर्नर था। तो अब क्या था कि अभी जैसे हमारे देश में अलग-अलग गवर्नर हैं, मान लिया जाए कि बिहार का गवर्नर अलग है, मद्रास का गवर्नर अलग है, तो अगर मद्रास में कुछ होता है तो यहाँ का गवर्नर, गवर्नर ही संभालेगा ना, बिहार का गवर्नर तो नहीं आएंगे। उसी टाइप से उस टाइम जो गवर्नर लोग जो थे अलग-अलग क्षेत्र में विभाजित थे। अब इनको क्या लगा कि नहीं, अब जैसे सेंट्रलाइज टाइप का लाने लगे। अब इन्होंने कहा कि नहीं, एक गवर्नर जनरल होगा, वो तीनों को, मतलब कि अब जो बंगाल का जो गवर्नर होगा, गवर्नर जनरल बना दिया। ये बंगाल का जो गवर्नर जनरल हो गया सुपीरियर हो गया। सुपीरियर का मतलब ये हो गया कि अब ये जो होगा ये सबको कंट्रोल कर सकता है, मद्रास के गवर्नर को, मुंबई के गवर्नर को। ये मतलब सबसे ऊपर हो गया, जैसे हमारे प्रधानमंत्री हो गए, प्राइम मिनिस्टर जी हो गए, तो वो हले, हर एक स्टेट के जो मुख्यमंत्री है उससे राब्ता रखते हैं, कॉन्टेक्ट में रहते हैं, उसको अधिक, उसको मतलब कि अधिकार दिए हुए हैं और उससे अधिकार लिए हुए भी हैं। तो इस टाइप से गवर्नमेंट चलती है। तो यहाँ भी वही किया था, गवर्नर जनरल बना दिया, इसी को हम बोले केंद्रीय शासित, केंद्रीयकृत करना स्टार्ट किया। बंगाल के इस पूरा का पूरा बंगाल के गवर्नर जनरल को पावर दे दिया और ये सबको कंट्रोल करेगा। तो यही पूछा जाता बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन है, तो इसका आंसर होगा वॉरेन हेस्टिंग। ये सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में, सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी के करीब, सत्रह सौ बहत्तर करीब में ये हुआ था, बहत्तर तिहत्तर आप याद रखिएगा, सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में बना था ये, तो इसका जो हो जाएगा सत्रह सौ बहत्तर। अब इसके पास बंगाल का पूछा तो अगर पूछेगा भारत का गवर्नर जनरल, भारत के गवर्नर जनरल याद रखिएगा, भारत के गवर्नर जनरल, तो भारत का जो गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे। कौन थे? लॉर्ड विलियम बेंटिंक। ये याद ही रखिएगा, ये दो पूछा जाता है कि बंगाल के प्रथम गवर्नर पूछ दिया बाबू तो याद रखिएगा वॉरेन हेस्टिंग, इन्हें मार दिएगा लॉर्ड विलियम बेंटिंक। भारत का पूछेगा, फिर से मैं बोला हूं, भारत का गवर्नर जनरल पूछेगा, इसका जो थे लॉर्ड विलियम Bentinck, Lord William Bentinck. तो आपको भारत के गवर्नर जनरल हो गए लॉर्ड विलियम बेंटिक। चलिए अच्छा, आप देखिए अब जब इन्होंने आया तो कैसे कैसे सत्ता को स्थापित किया। पहले तीन गांव, तीन गो ले लिया, बिहार, बंगाल, उड़ीसा। अब इसने अलग अलग नीति लाई। पहला जो नीति थी सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति, यही पूछा जाता है कि सुरक्षा प्रकोष्ठ की जो नीति थी किसके रिलेटेड है, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति किससे रिलेटेड है। सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति का मतलब यह हुआ कि आपके, जैसे मान लिया जाए कि ये मेरा एरिया है, मैं मान लीजिए कि मद्रास है, इसके चारों तरफ का जो हम क्षेत्र जो है इसको जो होगा ये अपना सैनिक को रख करके अपने को सुरक्षा प्रकोष्ठ, एक तरह से क्या चारों तरफ से सैनिक रखे हुआ है कि कोई आके आक्रमण न करे, ठीक है। तो ये सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति अपनाई थी। ये जो सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति जो लाई थी, ये बात बार पूछा जाता है, इसने जो लाया था वॉरेन हास्टिंग्स से थे। इससे रिलेटेड कौन है? Warren Hastings, Warren Hastings. आपको ये याद रख ही लेना है, ये आपको याद रखना ही है कि सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति किसने लाई थी? वॉरेन हास्टिंग में। अगर फिर से बोल रहा हूँ कि अगर ये अच्छा लग रहा है तो लाइक करते जाइए, आपको लाइक करना है। मैं देख रहा हूँ कि एक वीडियो में लाइक बहुत अच्छा किए हैं, दूसरा वीडियो में लाइक करते हुए गड़बड़ा गए हैं। क्यों गड़बड़ा गए भाई, ऐसा क्या हो गया? तो जो अगर अथी कर रहे हैं तो सही से करें। चलिए अगला क्वेश्चन है सहायक संधि। देखिए सहायक संधि भी फेमस ये चलते हो जाता है। सहायक संधि का मतलब ये हुआ कि अगर मान लिया जाए कि कोई, अब जैसे उस समय मैसूर हो गया, मैसूर हो गया, मराठा लोग हो गए, मैसूर हो गए, मराठा लोग हो गए, ये सब जो लोग हो गए, हैदराबाद का निजाम लोग हो गया, हैदराबाद का निजाम लोग हो गया। उस समय क्या होता है कि आपस में लोग लड़-, लड़ते रहते थे। ऐसा तो नहीं था कि सिर्फ और सिर्फ अंग्रेज लड़ रहे हैं, इन लोग मराठा का युद्ध चल रहा है हैदराबाद के निजाम से, मैसूर के अलग टीपू सुल्तान से, तो इन लोग आपस में भी तो लड़ते रहते थे। जब आपस में जब इन लोग लड़ते रहते थे तो इससे क्या हुआ, अंग्रेजों को फायदा मिला। ऑब्वियस है, मैं फिर से बता रहा हूँ कि अगर घर में कलह हो तो लोगों को आप पे शासन चलाना आसान हो जाता है, ये ध्यान दीजिएगा। लोगों को आपको जल्दी से जल्दी हरा देगा अगर आप पे सही से होता है, आप पे घर का होता है, घर का बेदी लंका ढाए, घर का बेदी लंका ढाए, तो ये वाला बात याद रखिएगा, ये कहावत है, घर का बेदी लंका ढाए। तो सहायक संधि जो था लॉर्ड वेलेजली, इसका सही आंसर हो जाएगा लॉर्ड वेलेजली। ये जो गवर्नर रहा है वो सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच ईस्वी में रहा। इसको सहायक संधि का जन्मदाता माना जाता है, याद रख लीजिएगा। सहायक संधि का जन्मदाता लॉर्ड वेलेजली को माना जाता है। सहायक संधि का जन्मदाता, सहायक संधि क्या था मैंने समझा दिया। सहायक संधि का मतलब हुआ कि अगर कोई राजा को ये जीत लेता है तो अपना सैनिक उसके राज में रखेगा और उसको पूरा भरोसा देगा कि अगर कोई, अगर आप जैसे मान लिया मेरा मैसूर है, मान लिया मैसूर है, ठीक है, ये मैसूर है, समझिए बात को, और ये अंग्रेज है, अंग्रेज ने ये जीता और कहा कि ऐसा करते हैं कि हम आपके मतलब शहर में अपना सैनिक रखते हैं, सैनिक रखते हैं। अगर कोई आप पे आक्रमण करता है, इसका मतलब आप पे आक्रमण नहीं कर रहा है, वो मेरे पे आक्रमण करेगा। किस पे आक्रमण करेगा? अंग्रेज पे। इसके लिए अंग्रेज जो होगा उत्तरदायी होगा। अब कह रहा है क्या कि अगर हम यहाँ पे सैनिक रख रहे हैं तो इसका खर्चा जो होगा आपको देना होगा, हमको नहीं देना होगा। देखिए कितना चालाक था अंग्रेज। एक तो क्या किया, जो सैनिक रख रहा है उसका पूरा खर्चा यहीं के लोगों से दिलवा दिया सुरक्षा के नाम पे, समझ रहे बात को। तो यहाँ से ये नहीं बोला कि सैनिक को हम सैनिक को आपको खर्चा देना होगा, बाकी अगर कोई आप पे हमला करता है, मराठे लोग आप पे हमला करते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि मराठा से हम लड़ने जाएंगे, आपको लड़ने की जरूरत नहीं है। इस तरह से धीरे धीरे अंदर करने लगा। तो ये हो गया आपको सुरक्षा सहायक संधि, जिसको बोलते हैं लॉर्ड वेलेजली ने किया था, कितना सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच ईस्वी में। अगला जो क्वेश्चन है बाबू, अगला जो क्वेश्चन है विलय नीति। विलय नीति देखिए, पहला क्या सुरक्षा प्रकोष्ठ, दूसरा क्या हुआ, पहले क्या क्या किया बाउंड्री में अपना सुरक्षा क्या थी किया, दूसरा क्या हुआ कि आपको सहायक करने लगा कि हम आपको सहायता करेंगे, उसके बदले धीरे धीरे कब्जा करने लगा। और अगला जो लाया वो लाया क्या, विलय नीति। विलय नीति के मतलब अगर किसी का उत्तराधिकारी जिंदा नहीं हो तो वो जो राज्य जो है वो किसके अधीन चला जाएगा, वो अंग्रेज के अधीन चला जाएगा। ये विलय नीति का सोच प्रस्ताव था लॉर्ड वेलेजली, जैसे लॉर्ड डलहौजी, सॉरी, विलय नीति का प्रतिपादन किसने किया था, लॉर्ड डलहौजी ने अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में ये बना था, ठीक है। लॉर्ड डलहौजी, ये याद रख लीजिएगा। विलय नीति का, विलय नीति का जो किया था वो लॉर्ड डलहौजी ने किया था। अब इसमें पूछा जाता है कि अच्छा जो विलय नीति के तहत कौन सा ऐसा जो प्रदेश था उस समय का जो लॉर्ड डलहौजी ने अधिकार, मतलब कि उस पर अधिकार किया था, तो पहला जो था वो सतारा डिस्ट्रिक्ट, सतारा डिस्ट्रिक्ट को किया था। सतारा अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में ही ये सही बना था। उसी समय सतारा डिस्ट्रिक्ट को विलय नीति के तहत अपने प्रदेश में ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया था, मिला लिया था। एक हो गया। दूसरा जो इन्होंने किया था संबलपुर डिस्ट्रिक्ट, आप जान रहे हैं उड़ीसा में, संबलपुर, संबलपुर डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा में है, और जब हम जैतपुर, इतना याद नहीं रखना है, खाली पहला याद रखना है। ये पहला कौन सा अथी था प्रदेश था जिसको ब्रिटिश ने मिलाया था अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी का, वो सतारा था। सहायक संधि से भी पूछे जाते हैं कि सहायक संधि के तहत पहला कौन सा ऐसा प्रदेश था जो इसके अंदर ब्रिटिश के अंदर स्वीकार किया था। तो इसका जो सही आंसर जो हो जाएगा, इसका जो सही आंसर जो हो जाएगा अवध का नवाब था। बाद में आपको हैदराबाद का निजाम भी कहीं कहीं दिए हुए होते हैं, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हैदराबाद का निजाम हो जाएगा। देखिए अगर अवध का नवाब दिया हुआ है तो अवध का नवाब मारिएगा, नहीं, नहीं तो आपको इसको कौन सा हो जाएगा, हैदराबाद का निजाम, हैदराबाद का निजाम।
हैदराबाद के निजाम जो था उसको, हैदराबाद के निजाम जो था उसको मिलाया था। कब मिलाया था? सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में, सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में। इसके बाद मैसूर हो गए। मैसूर को सत्रह सौ निन्यानवे आपको पता है कि टीपू सुल्तान मर गया तो उसका कोई उत्तराधिकारी नहीं बचा तो इसके अंतर्गत चला गया, तो मैसूर हो गया सत्रह सौ निन्यानवे। फिर आपको तंजौर हो गया, फिर आपको पेशवा जो हो गए थे, पेशवा बाजीराव। पूछा जाता है कि कौन सा सहायक संधि स्वीकार करने वाला प्रथम मराठा कौन था, तो वो जो था वो पेशवा बाजीराव द्वितीय था। आगे आगे हम आपको बता देंगे, लिख देंगे कि पेशवा बाजीराव द्वितीय जो था प्रथम मराठा जो था वो सहायक संधि स्वीकार किया था। फिर आपको भोसले इंदौर के होलकर वगैरह, जोधपुर, जयपुर, ये सबको इन्होंने सहायक संधि से मिला लिया था। इतना नहीं याद रखना, ये याद रखना हैदराबाद के निजाम। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, सती प्रथा। इन्होंने एक काम किया था, सती प्रथा पे विलियम बेंटिंक ने पूछा जाता है कि विलियम बेंटिंक किस वर्ष समाप्त किया था अपने अकॉर्डिंग कानून लग, तो इसका सही आंसर है अठारह सौ अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। ये अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी है, ये अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी, अठारह सौ उनतीस ईस्वी में लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा को अंत किया था। अगला चीज याद रखना ये कौन कौन याद रखना कि स्थानीय स्वशासन को जनक जो माना जाता है वो लॉर्ड रिपन को माना जाता है। अठारह सौ बिरासी में बना था ये, अठारह सौ बिरासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन, जो अभी हम पंचायती राज वगैरह जो देख रहे हैं उसका जो स्वरूप जो है अंग्रेज के टाइम में ही लाया गया था, वो था स्थानीय स्वशासन जो लॉर्ड रिपन ने के द्वारा किया गया था। सहायक संधि मैंने बताया कौन सा, लॉर्ड वेलेजली। लॉर्ड वेलेजली का शासनकाल कब था? सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी से अठारह सौ पाँच ईस्वी तक, ठीक है। अगला जो है स्थायी बंदोबस्त जो लाया था, देखिए आगे बताएंगे स्थायी बंदोबस्त क्या था। राज के अपहरण नीति, अपहरण नीति मतलब यही है, लॉर्ड डलहौजी क्या कहा था कि आपको अपहरण कर लिए, अपहरण कर करके भी राज को मिला रहा था, तो लॉर्ड डलहौजी था। लॉर्ड डलहौजी ने विलय नीति, अपहरण नीति सब लॉर्ड डलहौजी का ही है। अस्थायी बंदोबस्त जो था लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा लाया गया था। अस्थायी बंदोबस्त जो था वो किसके द्वारा लाया गया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा लगाया गया, लाया गया था। अब बताइए कि अस्थायी बंदोबस्त क्या था, ये सबको पता होगा। ये टैक्स कलेक्ट करने का एक व्यवस्था था। स्थायी बंदोबस्त के तहत क्या किया गया था ये ध्यान रखिएगा। ये स्थायी बंदोबस्त के तहत आपको कहता था कि मान लिया कि मेरा जमीन है, मेरा जमीन पे आपका इस पे बोलता था कि इससे आपको हमको टैक्स कलेक्ट करना है, थर्ड पार्टी को चुनाव किया। थर्ड पार्टी वो जैसे अभी कहीं आईपीएल में नीलामी होती है किसी प्लेयर का तो बोली लगता है, कोई ज्यादा पैसा देता है उसके अंदर चला जाता था। तो सही ये है, बहुत सारे जो जमी जमींदार जो थे, भूपति थे या राजा, छोटे मोटा जो राजा होते थे, गांव का प्रधान होता था, उसको कहता था कि आप बोली लगाइए, इस पे टैक्स जो ज्यादा देगा उसी को जमींदारी दिया जाएगी। तो इससे जमींदार लोग बहुत ज्यादा उसका आय बढ़ते गया और किसान की स्थिति खराब होते गई। इसका जो लागू जो किया था स्थायी बंदोबस्त, तीन देखिए कृषि नीति में तीन याद रखना, स्थायी बंदोबस्त, रैयतवाड़ी व्यवस्था और महलवाड़ी व्यवस्था, तीन व्यवस्था जो था अंग्रेज ने अपनाया था।
जो किसानों से टैक्स के रूप में भू राजस्व जो कलेक्ट करने का, ये तीनों के तीनों जो है भू राजस्व कलेक्ट करने का एक व्यवस्था था। तो स्थायी बंदोबस्त किसने लाया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस में, याद रखिएगा। लॉर्ड कॉर्नवालिस में कब लाया था? तो सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में, सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। कब लाया था? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने भू राजस्व व्यवस्था स्थायी बंदोबस्त लाया था। इसको और व्यवस्था के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। कौन कौन के नाम से जाना जाता है? इस्तमरारी, इस्तमरारी, इस्तमरारी व्यवस्था भी बोला जाता है, जमींदारी व्यवस्था भी बोला जाता है, मालगुजारी व्यवस्था, अभी बोलता है कि मालगुजारी कटवाने जाते हैं, मालगुजारी व्यवस्था के भी नाम से जाना जाता है। तो ऐसा नहीं कहीं पे आपको अस्थायी नहीं लिख करके इस्तिमरारी लिखा हुआ था, ऐसा नहीं कि आप भूल जाइए। इस्तिमरारी व्यवस्था भी इसी के अंदर लॉर्ड कॉर्नवालिस ने कब? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। अब इस पर कुछ चर्चा कर लेते हैं, इस पर कुछ चर्चा कर लेते हैं कि देखिए अब जैसे मेरा ये, ये मेरा प्यारा भारत का नक्शा हो गया, तो इसमें तीन पार्ट हो गए, ये पूर्वी बंगाल की तरह, एक पश्चिमी में इस पार्ट में, और एक इधर तमिलनाडु के साइड में, तीन जगह इन्होंने व्यवस्था लागू किया था। तो जो अस्थायी बंदोबस्त जो लागू किया गया था बाबू, देखिए इतना डीप में नहीं, डेप्थ मतलब डेप्थ में नहीं जाएगा, लेकिन हम आपको बता दे रहे हैं कि अगर कोई और एग्जाम, यही एग्जाम तो नहीं ना है खाली, आगे भी तो एग्जाम है ना बाबू, ALP TECHNICIAN वगैरह का। अस्थायी बंदोबस्त जो था, अस्थायी बंदोबस्त में सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी मैंने बताया, सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में कौन थे? लॉर्ड कॉर्नवालिस, याद रखिए, ये तो याद रखिएगा, ये फैक्ट है, फैक्ट है। लॉर्ड कॉर्नवालिस उस टाइम के गवर्नर थे, गवर्नर जनरल उसको कौन था? लॉर्ड कॉर्नवालिस थे, ठीक है। अब सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में इस्तेमाली व्यवस्था लाया थी, इसमें क्या था, ये जो आपको कहाँ पे लागू किया गया था, एक क्वेश्चन आता है, तो ये बंगाल के पास हो गया, ये बंगाल के एरिया, बंगाल बिहार उड़ीसा, बंगाल बिहार उड़ीसा और उत्तर प्रदेश का जो एरिया, इस पार्ट का जो एरिया हुआ, कहाँ कहाँ लागू हुआ था? बंगाल में, बिहार में, उड़ीसा में, बंगाल बिहार उड़ीसा, बंगाल बिहार उड़ीसा तथा उत्तर प्रदेश के वाराणसी वाला पार्ट हो गया, जो बिहार के सटा हुआ पार्ट है, उत्तर प्रदेश पूरा नहीं, वाराणसी के पार्ट, उत्तर प्रदेश के वाराणसी पार्ट, बनारस के नाम से जो भी जो जानते हैं, वाराणसी के भाग जो है, उसमें इन्होंने अस्थायी बंदोबस्त लागू किया था। अब ये जो अपने ब्रिटिश भारत, देखिए ब्रिटिश भारत, देखिए दो तरफ था, एक प्रदेशी रियासत थी, एक ब्रिटिश भारत। ब्रिटिश भारत मतलब कि जो ब्रिटेन के मतलब अंग्रेजों के अधीन आ गया उसको ब्रिटिश भारत के नाम से जाना जाता था। जैसे बंगाल बिहार उड़ीसा अंग्रेजों के अधीन आ गया था। तो ब्रिटिश भारत में का जो कुल भाग था उसका 19% पे, लगभग 19% पे इन्होंने ये लागू किया था, स्थायी बंदोबस्त लागू किया था। कितने पे? टोटल का टोटल 19% पे। अब स्थायी बंदोबस्त के तहत क्या होता था कि जो राजस्व कलेक्ट होता था उसका दस बटा ग्यारह भाग, दस बटा ग्यारह भाग अंग्रेज के पास चला जाता था, अंग्रेज के पास चला जाता था। और एक बटा ग्यारह भाग जो होता था, एक बटा ग्यारह भाग जो होता, जो जमींदार जो कलेक्ट करते थे टैक्स, जमींदार जो टैक्स कलेक्ट करते थे उसके पास जाता था। मगर मान लिया जाए कि अगर कोई बच्चा, कोई सॉरी, अगर कोई आदमी 500 रुपया कलेक्ट किया तो 500 का दस बटा ग्यारह भाग चला जाएगा इसमें और एक बटा ग्यारह भाग इसमें चला जाएगा। मान लिया 550 किया, सपोज दैट 550 रुपया कलेक्ट किया, तो इसका दस बटा ग्यारह भाग कितना हो जाएगा? 500 रुपया आपको, 500 रुपया अंग्रेज के पास जाएगा और 50 रुपया जाएगा किसके पास? तो जमींदार जो उस समय होते थे उसके पास जाएगा। ये था अस्थायी बंदोबस्त। अगला जो था रैयतवाड़ी व्यवस्था। रैयतवाड़ी व्यवस्था जो लाई गई थी क्या है रैयतवाड़ी व्यवस्था? ये पूछा जाता है खाली क्या कि रैयतवाड़ी व्यवस्था किसने लाया था, तो ये जो था इसका याद रखिएगा। उस समय जो था Thomas Munro, Thomas Munro, Thomas Munro और captain Read. Thomas Munro famous है, कैप्टन रीड के बारे में कभी कभी पूछे जाते हैं। कहीं पर अब दोनों ऑप्शन दिए रहेंगे तो आपको थॉमस मुनरो की मानना है। तो इसका आंसर हो जाएगा थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड ने रैयतवाड़ी व्यवस्था लाई। अब फिर बात होती है कि रैयत का मतलब होता है किसान। अब क्या था इसमें, क्या था कि यहाँ पे जो लोग जो थे इस एरिया में, इस एरिया में जो लोग थे, इस एरिया में क्या कर रहे थे, इस एरिया में एक जमींदार होता था जो बोली लगा करके टैक्स कलेक्ट करता था, वो जमींदारी लेता था, उसके बाद लोगों से टैक्स कलेक्ट करता था। रैयतवाड़ी में ऐसा नहीं था। रैयत का मतलब होता है किसान। किसान भाई जो थे डायरेक्ट रूप से वो डायरेक्ट जाके सरकार को पैसा चुकाते थे। जैसे अभी क्या मालगुजारी अभी हम लोग देखते हैं तो हम किसी और को देते थोड़ी डायरेक्ट सरकार को जाके मालगुजारी कटवाते हैं, रसीद कटवाते हैं। उस टाइम भी जो रैयतवाड़ी व्यवस्था के तहत किसान डायरेक्ट पैसा जाकर देते थे, थर्ड पार्टी नहीं होती थी। तो ये जो तमिलनाडु के भाग जो हो गए, तमिलनाडु वाला पार्ट जो हो गया, तमिलनाडु वाला जो पार्ट हो गया यहाँ पे लागू हुआ था। कहाँ पे? तमिलनाडु वाला पार्ट हो गया। और जो कुछ भाग जो हैं, और याद रख लीजिएगा कि बॉम्बे के साइड का कुछ पार्ट जो था, बॉम्बे के साइड, मुंबई के कुछ भाग जो हो गए, मुंबई के कुछ भाग, मुंबई के जो कुछ भाग हो जाएंगे, और पूर्वी असम के भाग, असम पूरब में असम, असम और पूर्वी बंगाल, पूर्वी बंगाल सभी बांग्लादेश के नाम से हम लोग जानते हैं। पूर्वी बंगाल का भाग हो गया, असम हो गया, मुंबई के कुछ भाग हो गया, यहाँ पे आपको रैयतबाड़ी व्यवस्था लागू किया गई थी। रैयत का मतलब ये चलता है कि यहाँ पे उतना लोग जमींदार नहीं थे, भूपति लोग नहीं थे, तो चलते यहाँ पे रैयतबाड़ी हो गया था। तो रैयतबाड़ी ये तमिलनाडु वाला पार्ट हो गया, बॉम्बे वाला पार्ट हो गया, इधर वाला पार्ट हो गया। अब उत्तर का जो भाग होगा यहाँ पे महालबाड़ी व्यवस्था थी। यहाँ पे कौन सा थी? महालबाड़ी व्यवस्था थी। देखिए महालबाड़ी मैंने बता दिया, रैयतवाड़ी व्यवस्था किसने लाया था? थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड ने। अगला जो है महालबाड़ी व्यवस्था, महालबाड़ी व्यवस्था जैसे मैंने बोला क्या उत्तर भारत में महालबाड़ी व्यवस्था लागू किया गया था, तो महालबाड़ी व्यवस्था के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। महालबाड़ी व्यवस्था।
महालवाड़ी व्यवस्था। देखिए महाल मतलब होता है गांवों का समूह, ग्राम, गांव, ग्राम का समूह, गांवों का समूह को हम लोग महाल बोलते हैं। अब इसका एक मुखिया होता था। ये सभी क्या होता है कि पंचायत होता है, पंचायत के अंदर बहुत सारे गांव होते हैं, उसका प्रमुख कौन होता है, तो मुखिया जी होते हैं। तो उस टाइम भी उत्तर भारत में ये व्यवस्था थी। महाल का मतलब होता है गांवों का समूह। तो गांवों का समूह का जो प्रधान होता था वो आपको, वो आपको टैक्स कलेक्ट करके देता था। तो ये हो गई आपको महालवाड़ी व्यवस्था। महालवाड़ी व्यवस्था जो लाई थी वो किसने लाई थी, तो वो जो कब आया था, कहाँ पे आया था, तो आपको देख लेना उत्तरी भारत में। उत्तरी भारत में कौन कौन जो हो जाएगा, उत्तरी भारत में आपको पंजाब के भाग हो गए, समझ रहे हैं, पंजाब के भाग हो गए, पंजाब हो गए, अभी का जो मेरा मध्य प्रांत हो गया, मैं उसमें मध्य प्रांत होता था, मध्य प्रदेश जान लीजिए, मध्य प्रदेश का भाग कुछ, उत्तर प्रदेश का कुछ भाग, तो ये सब जो था मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश के भाग जो थे, उत्तर प्रदेश के जो भाग थे, ये आपको महालवाड़ी व्यवस्था के अंतर्गत आती थी। सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो अस्थायी बंदोबस्त से पूछे जाते हैं बाबू, क्योंकि वही एक ऐसा था जिसके तहत किसानों को आमदनी बहुत कम कर गए थे, कम हो गई थी, किसान भाई लोग जो थे कर्ज में चले गए थे। तो इसी पर एक किताब, बहुत ही फेमस किताब लिखा गया है, ये आपको याद ही रखना है। इसी पे एक बहुत फेमस किताब लिखे हैं कौन, तो दादा भाई नौरोजी। मैंने बताया था इंडियन नेशनल कांग्रेस के बाद के पार्ट में कि poverty, poverty and un British, un British rule in India, ये इंग्लिश में बुक का नाम हुआ था, poverty and un British rule in India. इसी को धन निष्कासन के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाते हैं। ये जो लिखे थे दादा भाई नौरोजी, बहुत ही फेमस बुक है ये, दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी ये बहुत ही फेमस। आपको बताए थे कि कांग्रेस में तीन बार इन्होंने बना थे, तीन बार कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, अठारह सौ छियासी ईस्वी में, फिर तिरानवे में, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में और उन्नीस सौ छह ईस्वी में। ये तीनों के तीनों मैंने बताया था कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तीन बार कांग्रेस की अध्यक्षता किए थे दादा भाई नौरोजी में। अगर कोई जो वीडियो नहीं देखे हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, जाकर देख लें, क्योंकि उससे एक क्वेश्चन पूछने की संभावना जरूर है। अब एक और चीज जो किए थे दादा भाई, लंदन में इंडिया सोसाइटी की स्थापना किए थे। लंदन में लंदन इंडिया सोसाइटी की स्थापना किए थे।
तो ये हो गए भारत का ब्रिटिश अर्थव्यवस्था में किस टाइप से अंग्रेजों ने भारत के जो किसान भाई लोग थे उसका हालत को गंभीर कर दिया था। तो इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बार बार पूछेगा स्थायी बंदोबस्त किसने किया था, लॉर्ड कॉर्नवालिस में, इसे एकदम याद रखना है। अस्थायी बंदोबस्त क्या था, तो एक भू राजस्व कलेक्ट करने का एक मेथड था, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने कब लागू किया था, सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। अगर पूछ देगा रैयतवाड़ी व्यवस्था कहाँ पे थी, तो रैयतवाड़ी व्यवस्था आपको दिमाग में चाहिए साउथ में था, तमिलनाडु में। तो रैयतवाड़ी व्यवस्था आपको पूछ देगा किस किस में, दक्षिणी भारत में हो जाएगा। तो रैयतवाड़ी व्यवस्था में किसान डायरेक्ट जाते थे, कौन था उसमें, Thomas Munro, Thomas Munro, captain Read, Thomas Munro और कैप्टन रीड। ये सब, ये सब चीज इस टाइप से आपको याद कर लेना है। देखिए एक क्वेश्चन इसमें आने की संभावना बनती है। एक और क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं EXAM में, उसका भी मैं डिस्कस कर ही देता हूँ। ये सब चीज आप लिख लीजिएगा। देखिए ये सब इंपॉर्टेंट है, मैं पूरा पूरा नहीं बता रहा हूँ कि कुछ ही कुछ ही पार्ट बता रहा हूँ। अगर पूरा पूरा बताऊंगा तो बहुत चलेगा टाइम। अगर आप ALP वगैरह जब जानिएगा तो उसमें नॉन में जो TCS के द्वारा उसमें भी EXAM कंडक्ट ज़्यादा ही करवाई जाती है, वहाँ भी इस टाइप के पूछे जाएंगे। बोला जाता है असम में, असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना हुआ था। जैसे आज जो हम लोग चाय जो पी रहे हैं ना, सर्वप्रथम असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना। हम लोग पहले चाय पीते नहीं थे, ये अंग्रेज आकर के आदत दे के चले गई है। तो चाय कंपनी की स्थापना कब हुई थी, चाय कंपनी की स्थापना कब हुई थी, तो ये जो हुई थी बाबू, असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी आपको अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में, याद रखिएगा। कब हुआ था, 1839 ईस्वी में इसका, इसमें असम में इसका मुख्यालय स्थापित किया गया था। इतना अगर आपको समझ में आ रहा है, इतना अगर आपको समझ में आ रहा है तो इसको लाइक ठोकते जाइए, लाइक ठोकते जाइए। आप लोग से उम्मीद है कि आप लाइक ठोकते जाएंगे, ठीक है। आप ये एक, एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी है। मैंने क्या बोला कि ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी या जितना भी आलोचना करेंगे दादा भाई नौरोजी याद रखना है, दादा भाई नौरोजी याद रखना है, ये आपको याद रखना है। अब आगे का जो क्वेश्चन, आगे जो पढ़ना है उसमें आपको भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मैं वीडियो बना दिया हूँ, उससे जो क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, उससे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो वहां से जाकर देख लेंगे। उसके बाद का जो हमने बताया कि क्रांतिकारी आंदोलन जो हो गए, महात्मा गांधी से रिलेटेड कुछ हो गए, और से जो आपका भारत छोड़ो आंदोलन हो गए, ये सब आंदोलन से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, असहयोग आंदोलन हो गया, होम रूल आंदोलन हो गया, ये सब जो आंदोलन पूछे जाते हैं आपको याद रखना है। तो आगे के वीडियो में कोशिश करूंगा बताने का। अगर थोड़ा वीडियो लंबा हो जाने के बाद आप लोग देखते हैं कि थोड़ा रिस्पांस कम बहुत होता है, कुछ ही बच्चे देख पाते हैं। एक और बता ही देते हैं, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह 1857 ईस्वी, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से स्टार्ट हुआ था?
कहाँ से शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो शुरुआत जो इसको हुई थी तो आपको पता होगा कि मेरठ से। कहाँ से हुआ था? मेरठ से। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मेरठ से शुरू हुआ था। कौन सा? मंगल पांडे जो थे व्यक्ति थे जिन्होंने ये, जिन्होंने जो थे इन्होंने विद्रोह शुरुआत की थी। बिहार से पूछा जाता है बिहार से कौन से नेता जो थे जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग लिया था, तो इनका आंसर वीर कुंवर सिंह हो जाएगा। वीर कुंवर सिंह एक व्यक्ति थे जिन्होंने नेतृत्व किया था। किसने किया था? नेतृत्व किया था बिहार में। अगर पूछ जाएगा अठारह सौ लखनऊ का यूपी का EXAM देने जाए तो पूछ देता है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह में, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो हुआ था, अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था, विद्रोह जो हुआ था उसमें लखनऊ में किसने नेतृत्व किया था? किसने नेतृत्व किया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा उस समय बेगम हजरत महल, बहुत ही फेमस नाम है ये बेगम हजरत महल, ये लखनऊ से इन्होंने किया था। तो ये इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वीर कुंवर से जान जाइए, बिहार से वीर कुंवर सिंह थे, बिहार से वीर कुंवर सिंह थे। और ज़्यादा से ज़्यादा इससे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पूछा जाता है कहाँ से हुआ, तो मेरठ में कौन किया था? मंगल पांडे ने। और लखनऊ में, लखनऊ में नेतृत्व किसने किया था? तो वो जो थे बेगम हजरत महल थे, बेगम हजरत महल थे। चलिए आगे की जो वीडियो आएगा उसमें आपको भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से और क्रांतिकारी आंदोलन हो गए, भारत छोड़ो आंदोलन हो गए, समाजवादी और सुधारवादी आंदोलन हो गए, इससे कुछ वीडियो में important question लाने की कोशिश करूंगा। अगर ये वीडियो सच्चे में दिल से अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, सब्सक्राइब करें, जो चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर देंगे। आप लोग से फिर से रिक्वेस्ट है, आप लोग ही सब कुछ हैं, तो अगर हम इतना मेहनत कर रहे हैं तो आप इतना मुझे इतना उम्मीद तो आपको रह सकते हैं। कर भला तो हो भला, इसी किताब के साथ आज का सेशन समाप्त करता हूं। आप लोग को फिर से Technical classes में बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। चलिए।